हए coded-भ॥ जी अब हम स्टार्ट करते हैं मेरा बेटा अपना जो टॉपिक है वोवारा टॉपिक था तो हमारे बाद प्रवोच का इस्तमाल क्यूं कर दे आपके मुईज में भी इस स्टोर वोच इस होती है तो इस्तमाल इसलिए जाता है के तुमşa बहुत चोटे इंडर्वल को जैसे कि किसे ने 6 से 5 लगाई आँखों का जबकना यह वेर आपने कोई भी गोल किया कितने टाइम में किया तो बहुत चोटे-चोटे टाइम इंडर्वल को मेर करने के लिए हम जिसका इस्तामाल करते हैं उसको स्थोवज करते हैं आपकी बुक सबसे पहले जो डेफिनेशन लिखी हुई है वो स्टोर वोच की लिखी हुई है स्टोर वोच इस यूज्टू मेर्दा शौर्ट इंटर्वल ओफ एन इवेंट यह आईशा गहरी है अगें स्टक हो रही है तो मुझे बता दे अ ने यार अब तो उस्टक बिल्कुल भी नहीं होरी मेरता ने बिल्कुल क्लेर आरिया वास तो चोटे-चोटे intervals को मयर करने के लिए time को मयर करने के लिए हम जिसका इस तवाल करते हैं उसको store watch का नाम दिया जाता है आपके सामने screen में मैंने लिखा हूँ है chapter number one store watch and there are two types of the store watches, दो तरह की store watches होती है एक को हम नाम देते हैं जी मेरा बेटा मैंने अपने गर का drying room का दिर्वाजा भी खोल दिया है ताकि signal का किसी किसम को कोई प्रॉब्लम ना आए हम बाहर से कर आगो किसी किसम की कोई आवाज आती है तो उसको अपने adjust कर लेना जी मेरा बेटा आप लोग question के जितनी मर्जी question करना चाहें आप लोग कर सकते हैं थोड़ा volume को दरा set कर रहे है यह रूमान कह रहे है मेरे बास तो speed बिल्कुल ठीक आर इंडरेनेट की भी और आवास कभी anything सो कोई शूनी है जी लीस को लोग सोबुच मेरा बेटा बताते हैं वही आज पर ना मुँपने तो अवास दू तरह की बहुत उंची होगी लोजे भी अब कह रहे थे आवास बहुत स्लो है और अभी अब कह रहे आवास बहुत उंची होगी अब जरा बता दें अब आवास आवास क्लिए है अब ठीक होगी है नॉर्मल स्पेड़ पे नॉर्मल जोल्युम पे अब जी अब क्लिए है हमारे पस डो तरह की स्टोर वोचज ती एक और नाम दे नाम देते हैं आपके सामने, नोब का मतलब जिस तरह आपके बास दो तरह की गडिया होती है, एक में डिजिट्स आ रहे होते हैं और एक में निडल्स मूव कर रहे होती है, तो निडल्स वाली गड़ी को नाम दिया जाता है, मेकैनिकल का और जहां पे डिजिट्स की फॉर्म में 1,2,3,4,5 6,7,8,डिजिट्स की फॉर्म में नमर चुरो हो हो हो, उसको गडिजिटल स्टोवज कहते हैं, तो हमारे पस दो तरह की स्टोवज़ हैं, अगर बात की जाएğन लींस काउंट की, तो हमारे पास स्धुअ कि जो सब से कम, वैलिव महीर खे की जा सकती है, जो लींस काउंट स्टो वोच हमारे पास आ रहे है यह मुहमद को मेरा बेटा जू कुसिन करना हूं तो बेटा किया करो यह एक्श्क्यूज मी सर करके आप एलेक मैसेश करता है उसके बाद आपनी अटेंशन ले ले लेते हैं उसके बाद कुछ कुछिशन भी आपका नहीं आता है मेरा बेटा आप तिंक डोन तिंक शो को जो बेले का वॉल्यूम था वही नॉर्मल वॉल्यूम रख दिये तो अब यह लाउट बिल्कुल भी नहीं है अब लोगों ने सिर्फ और जो दियान करना है और यह दियान करना है कि मैं आपको इस चीज़ के बारे में बताता हूं और उसके बाद मेरा आपकी अब चैड भी फिलाल नहीं बढ़ रहा तो Mechanical Stowow Kण और Digital Stowow Kण के बाथ चलते हैं तो हमारे पास Mechanical Stowow Oच का जो लीस काउंट सो 0.01 स सेकंड है और Digital Stowowiller जो लीस काउंट है जो 0.01 सेकंड है। It means कि यहाँ पे इनकी least count के difference की वजा से ही हम यह चीज बड़े अच्छी से declare कर सकते हैं कि हमारे पास which one is the most accurate तो मैंने अगेन मुझी लाइं लिखती है, the instrument that I have less least count is more accurate and precise तो हमारे पास ऐसा instrument जिसका least count कम से कम होता है, वो ज्यादा accurate भी होता और precise भी होता है तो इन दोनों में जिसका least count सबसे कम है, वो हमारे पास page number 19 पे, 18 पे कल हम लोगों ने इलग गया, the 19 पे store watch का topic लिका हुए सबसे बहले उसकी लाइनों में definition लिख हुए, store watch is used to measure the short intervals of an event, no, हम हम बात यह कर रहे हैं कि हमारे पास there are two types of store watches, mechanical store watch and digital store watch, उन दोनों की जो तस्वीरे थी मैं आपको दिखा दूँ, कि यह आपके पास digital store watch है, black color में जो नजर आ रहे हैं, और यह वाली आपके पास mechanical store watch है, यह वाली mechanical store watch है, और इसको हम digital store watch का नाम देते हैं, तो अब हम यह बात कर रहे थे, इनके least count के हैं, तो हम हमारे पास दोनों के least count की बात करें, इसी first paragraph भी इनके least count के बारे में भी लिखा हुआ, तो हमारे पास mechanical store watch का जो least count है, वो 0.1 second है, जबकि digital store watch का जो least count है, वो 0.01 second है, and the instrument that have the less least count is more accurate and precise, ऐसा instrument जिसका least count कम से कम होता है, वो ज्यादा accurate भी होता है, और precise भी होता है, तो मेरे पिटा, इसके बाद हम बात करते हैं, कि which one is the most accurate, इन दोनों के बहाँ पे, least count के बहाँ पे, आप बढ़े अच्छी सी सीचीज के बारे में declare कर सकते हैं, दा डिजिटल स्टोवच इस मोर एकुरेट देन मेकेनिकल स्टोवच, तो अब आज़गे मेरे मैं इनके यूस पे, यूजिज ऑश दोनों का जो डिफेंस है, इन डोनों के यूज में इस्तामाल में भी डिफेंस है, कि इनको इस्तामाल कैसे करना है, यह मैंना बिटा, आईशा की अवास क्लेर में है, तो इनकी अवास कैसे क्लेर की जा सकती, जब सबकी अवास क्लेर है, जी माशलां अंडर्ड हो गए हमारे बस, पता नहीं चल रहा, किसी इसका पता नहीं चल रहा भी इशा, जी पेज नुमर एटीन है, और उसके फिर्स परग्राफ को पढ़ा रहा हूँ, वन जिरो टू, माशलां, अंडर्ड अबाव हो गए बई, जी मेरा बेटा, तो हमारे पास, सबसे बिलें बात करते हैं, मेकैनिकल स्टोव वोच की, कि मेकैनिकल स्टोव वोच को कैसे इस्तामाल किया जाता है, मेकैनिकल स्टोव वोच की अंदर एक नोब रन जाता है, इस इसको नोब नाम दिया जाता है है कोछ लोग आपनी केडी कि चाबी भी कहते है इसको नोब का नाम दिया जाता है अगेिन इस्ट अध्ण हो रही है, ठेकबी होगी होगी अब, तो मेरा बेटा हमारे पास इसको नौब का नाम दिया जाता है जी मेरा बेटा क्लेर है कुछ लोगों का वैसे आई देंट सो इशू है तो मेरा बेटा आपनी क्वालिटी वगारा चेश करके देखें और रिकोशिश किया करें कि ये भी आपका क्लास्रूम है तो इसमें भी इंसानों की तुरा बेहेव करना हम सबका फर्स बनता है जो क्या हम नहीं करते अजान बेटा स्टोर वोच किसमें इवेंट की स्टोर वोच देखो गड़ी के बारे में तिरो बात करो तो इसमें मुतलिफ साइंटेस्ट ने ये काम किया हुआ है तो किसी एक बंदे को आप यह जो है, सेहरा नहीं दे सकते, खेरफिलाल इसमें आजएंग Mechanical Stope Watch में यह जो नोब है, यह जो एक होता है, there is no to start, stop and reset the button, इसी एक बटन की होता है, आप Mechanical Stope Watch को start भी करोगे, Mechanical Stope Watch को stop भी करोगे, और इसी button से इसकी value को reset किया जाता है, और reset करने का मतलब बड़ी अच्छी से आपको बता है, कि इसको दुबारा फिर 00 की position में ले के आना, मैं यहां पर लिखा हो है, when the knob is pressed once, जब एक दफा नोब को प्रेस किया जाता है, it starts the store watch, यह store watch को start कर दीती है, when the knob is pressed second time, जब इसी knob को दूसरी दफा प्रेस करेंगे, it stores the store watch, यह store watch को stop कर देगी, and when third time pressed, it brings the needle back to zero position, यह आपकी बुक से लिवर्टिंग लिएगी है, जैसे कि आपकी बुक में next page पे जॉब लिखा होगा, how to use a store watch, तो उसके first paragraph में, use of mechanical store watch लिखा होगा है, जी, mechanical store watch के अंदर हमारे पास एक ही knob है, एक ही button है, जिसे हमने start भी करने, stop भी करने, और reset भी करने, जब knob को first time press करेंगे, यह start हो जाएगी, जब knob को second time press करेंगे, यह रुक जाएगी, और जब third time press करेंगे, यह दोबार अपनी original position पे वापिस आजाएगी, अब digital store watch की बात करें, तो digital store watch में start और stop का अलाइदा से button है, और reset का अलाइदा button बना हुआ, it has start and stop button and reset button, उसके बाद यह हमारे पास जो values देता है, वो digits की form में देता है, और when start and stop button is pressed, it starts the major events and stop when again pressed, जब एक दफ़ा इस button को press करोगे, यह start कर देगा, और दूसरी दफ़ा प्रेस करने से यह stop हो जाएगा, तो यह हमारे पास इसका difference है use में, first paragraph में आपने store watch की definition देखनी है, उसकी दो टाइप से ठीक है मेरा पेटा, अब हमारी जो class अब बिल्कुल end होती है, यही आप लोगों नहीं याद करना होगा, start store watch, mechanical और digital, उसका use, चले मेरा पेटा, अपना बहुत सारा ख्याल रखेगा, आज की class ही पे end होती है, अल्ला हफिस कर दो अपना ही जाद आप Quando झाद मेरा ख़ों लोगों नहीं ए्ली नहीं जो से अव़ों यंगर गिए पान से, जो सबस्केश्वान वहां को था खाना है, वहीं और शारा बहुत सब्सक्ते हैं, अज।, इंदितरी आप बहुत से, अपना है की तोली है, यहीं पेंछिता है